आज हम डिस्कस करेंगे Indian home rule league movement. Home rule की डिमांड bal gangadhar tilak और annie besant ने मिलकर 1915 के दौरान की। बंगाल को इस तरह से डिवाइड किया गया कि बंगाल में मुस्लिम मेजोरिटी के लोग अलग हो गए और नॉन मुस्लिम बंगाली स्पीकिंग लोग अलग हो गए। 1905 में स्वदेशी एंड बायकॉट मूवमेंट लॉन्च हो गया। ये जो पार्लियामेंटेरियंस लड़ते हैं वो आज की बात नहीं, उन दिनों में भी एक दूसरे को मुक्के मारे गए, चप्पल चले, कुर्सियां चली। फिरोज शाह मेहता को एक चप्पल आके लग गई। फिरोज शाह मेहता उन दिनों बहुत बड़े नेता थे और यहीं से सूरत स्प्लिट हो गया, यानी कि कांग्रेस के अंदर दो फांट हो गया, कांग्रेस टूट गई। Welcome to PanaceaTutor. आज हम डिस्कस करेंगे Indian home rule league movement, इतिहास का वो पार्ट जिसमें होम रूल के जो आइडिया है वो नुक एंड कॉर्नर तक पहुंचा दिया। ये रोमांटिक आइडिया हर दिल और दिमाग में छा गया। होम रूल की डिमांड bal gangadhar tilak और annie besant ने मिलकर 1915 के दौरान की। होम रूल की डिमांड का बैकग्राउंड क्या है, अगर हम बैकग्राउंड में चलें तो इसकी शुरुआत 1905 से हो गई, जब अंग्रेजों ने बंगाल को डिवाइड कर दिया फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए। बंगाल को इस तरह से डिवाइड किया गया कि बंगाल में मुस्लिम मेजोरिटी के लोग अलग हो गए और नॉन मुस्लिम बंगाली स्पीकिंग लोग अलग हो गए। बेसिकली 1903 से ही अंग्रेज चाहते थे बंगाल को डिवाइड करना एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस की वजह से, लेकिन 1905 में जिस तरह से उन्होंने बंगाल को डिवाइड किया उसने इंडिकेट कर दिया कि something else was in their mind, कुछ और उनके दिमाग में चल रहा है। उन दिनों बंगाल एक सेंटर बना हुआ था नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल का और अंग्रेज इसी सेंटर पे अटैक करना चाहते थे। They wanted to attack this root cause of nationalism. और 1905 में जब उन्होंने बंगाल को डिवाइड किया तो उन्होंने दिखा दिया कि हम चाहे कोई भी हो, किसी भी तरह का प्रोटेस्ट हो इसके खिलाफ, अंग्रेज जो चाहते हैं करना वही करेंगे। 1905 में स्वदेशी एंड बायकॉट मूवमेंट लॉन्च हो गया। 1905 में ही मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में जो डिफरेंसेस थे वो बाहर आए। एक्चुअली जो मॉडरेट के तरीके थे वो ये था कि अभी भी ब्रिटिश सेंस ऑफ जस्टिस में वो विश्वास करते थे। उनका लगता था कि अंग्रेजों के सामने अगर हम अपनी बात सही से करें तो definitely Britishers will come and rescue us, हमें हमारे ग्रीवेंसेस को वो कम करेंगे, हमारी कंप्लेंट जरूर सुनेंगे। इसलिए वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को यहाँ जस्टिफाई करते थे। उनको लगता था कि ब्रिटिश सरकार जो इंडिया में है वो सही है, प्रोग्रेसिव है। वहीं एक्सट्रीमिस्ट को ये सब चीजें पसंद नहीं थी, वो कंप्लीट आजादी चाहते थे अंग्रेजों से।
1905 में ये डिफरेंसेस बनारस के सेशन में आया। इस समय जीके गोखले प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के। खैर 1906 में अगेन ये डिफरेंसेस सरफेस हुए। एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे उनका प्रधान बने कांग्रेस का, और मॉडरेट चाहते थे उनका प्रधान बने। खैर दोनों पक्षों में झगड़ा चल रहा था और कॉम्प्रोमाइजिंग कैंडिडेट दादा भाई नारोजी को कलकत्ता सेशन का 1906 में प्रेसिडेंट बनाया गया। दादा भाई नारोजी जो कि दोनों फैक्शन जो है उनको रिस्पेक्ट करते थे, दादा भाई नारोजी ने एक्सट्रीमिस्ट को खुश करने के लिए पहली बार कांग्रेस के पटल से यह कह दिया कि Swaraj is goal of India, यानी कि dominion status is goal of India. India का अपना राज होगा, स्वराज होगा, लेकिन ऑफकोर्स एक ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट के रूप में। 1907 अगेन मॉडरेट चाहते थे कि उनका प्रधान बने सूरत के मीटिंग में, और एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे उनका प्रधान बने। इस टाइम रश बिहारी घोष को प्रेसिडेंट बनाया कांग्रेस का, अगेन मॉडरेट। भाई ये जो पार्लियामेंटेरियंस लड़ते हैं वो आज की बात नहीं, उन दिनों में भी एक दूसरे को मुक्के मारे गए, चप्पल चले, कुर्सियां चली। फिरोज शाह मेहता को एक चप्पल आके लग गई। फिरोज शाह मेहता उन दिनों बहुत बड़े नेता थे और यहीं से सूरत स्प्लिट हो गया, यानी कि कांग्रेस के अंदर दो फांट हो गया, कांग्रेस टूट गई। 1907 सूरत स्प्लिट। यहां मॉडरेट्स को लगता था कि वो एक्सट्रीमिस्ट के बिना सब कुछ कर लेंगे, और एक्सट्रीमिस्ट को लगता था कि गवर्नमेंट उनका कुछ नहीं उखाड़ सकती, गवर्नमेंट उनसे डरती है। लेकिन दोनों गलत थे। मॉडरेट से गवर्नमेंट इसलिए बात करती थी कि उनको लगता था कि यहाँ एक्सट्रीमिस्ट कहीं हार्ड लाइनर अप्रोच ना अडॉप्ट कर लें, और एक्सट्रीमिस्ट को गवर्नमेंट इसलिए कुछ नहीं कहती थी क्योंकि गवर्नमेंट को लगता था कि पीसफुली प्रोटेस्टिंग लोगों के सामने ब्रूटल कैसे बन सकते हैं। गवर्नमेंट एक तरफ मॉडरेट से कहती थी कि भाई हम नेक्स्ट रिफॉर्म करने जा रहे हैं, ये रिफॉर्म तभी पॉसिबल होगा जब आप एक्सट्रीमिस्ट का साथ छोड़ दोगे। हुआ यही 1907 में सूरत स्प्लिट। इस समय विक्टोरियस पार्टी ना तो मॉडरेट्स रहे ना एक्सट्रीमिस्ट, विक्टोरियस पार्टी रही ब्रिटिश गवर्नमेंट। उन्होंने कांग्रेस को तोड़ दिया। उधर मुसलमानों को भी ब्रिटिशर्स ने इंडियन नेशनल मूवमेंट से अलग करना शुरू कर दिया। 1857 के रिवोल्ट से अंग्रेज परेशान थे। क्यों? क्योंकि 1857 के रिवोल्ट में हिंदू और मुस्लिम जो यूनिटी नजर आई उसने अंग्रेजों को इरिटेट कर रखा था।
इसीलिए मुसलमानों को इस नेशनल मूवमेंट से अलग करना चाहते थे। वो प्रिंस को प्रिंस से लड़ा देते थे, पढ़े लिखे मुसलमान को पढ़े लिखे हिंदू से लड़ा देते थे। इस तरह से वो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी अपना रहे थे। मुसलमानों को इंडियन नेशनल मूवमेंट से अलग रखने के लिए बहुत सारे जतन किए। अराउंड 1900 में यूनाइटेड प्रोविंस, यूपी उन दिनों को यूनाइटेड प्रोविंस कहते थे, यहां पर उर्दू ऑफिशियल लैंग्वेज था, यहां उन्होंने हिंदी इंट्रोड्यूस कर दिया। This created lot of bad blood, काफी हद तक कड़वाहट पैदा हुई हिंदू और मुस्लिम ग्रुप में। अराउंड अक्टूबर 1906 की बात है, आगा खान डेपुटेशन, एक ग्रुप आगा खान की लीडरशिप में वाइसराय को मिलने गया और आगा खान डेपुटेशन का मकसद यह था कि अंग्रेजों से डिमांड की जाए कि उन्हें सेपरेट इलेक्टोरेट्स दिया जाए, यानी कि अगर किसी एरिया में हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, तो मुस्लिम अपना नेता चुने और नॉन मुस्लिम अपना नेता चुने। इसी को कहते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट्स। इसका मतलब यह हुआ कि अगर नॉन मुस्लिम नेता है तो वो मुसलमानों का भला नहीं कर सकता, अगर मुस्लिम नेता है तो नॉन मुसलमानों का भला नहीं कर सकता। यानी कि इतनी कड़वाहट उन्होंने क्रिएट कर दी कि मुस्लिम बाकियों का भला नहीं कर सकता और नॉन मुस्लिम यानी कि कोई हिंदू है, कोई सिख है, तो वो मुसलमानों का भला नहीं कर सकता। इसी तरह से टू नेशन थ्योरी उन्होंने डेवलप करना शुरू कर दिया। जब आगा खान डेपुटेशन वाइसराय से मिलने गया तो वाइसराय ने भी बड़ा गर्मजोशी से स्वागत किया और ये ऐसे स्वागत किया जैसे वो गए ना हो, जैसे इनवाइटेड किए हों। यानी कि आप जाते हो तो आपके मिलने का तरीका अलग होता है और अगर कोई बुलाए आपको तो मिलने का तरीका अलग होता है। आगा खान की डिमांड पर गवर्नमेंट ने कहा कि हम कंसीडर करेंगे। और उधर मुसलमानों का एक ग्रुप, खासतौर पर नवाब सलीमुल्लाह ऑफ डेका, ये चाहते थे जिस तरह से कांग्रेस 1885 में बनी है हिंदुओं के इंटरेस्ट को वॉच करने के लिए, वैसे ही मुस्लिम लीग भी बननी चाहिए। और दिसंबर 1906 की ही बात है, मुस्लिम लीग का गठन हो गया। 1907 में उसका संविधान बना और 1908 से अमृतसर से उसका सेशन रेगुलर होना शुरू हो गया। इस तरह से एक मुस्लिम लीग संगठन बन गया कांग्रेस की तरह, जो सिर्फ मुसलमानों के लिए ही सरकार से गुजारिश करेगी, सरकार से फरमाइश करेगी। मुस्लिम लीग का शुरू से ही गोल था कि लॉयल्टी से अंग्रेजों से मुसलमानों के बेहतरी के लिए छूट ली जाए, तो इसलिए शुरू से ही मुस्लिम लीग एक लॉयलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी। अब 1905 के बाद जब स्वदेशी एंड बायकॉट मूवमेंट चल रहा था, उन्होंने 1907 में स्वदेशी एंड बायकॉट मूवमेंट के दौरान ही एक तरफ मॉडरेट्स अलग कर दिए, दूसरी तरफ एक्सट्रीमिस्ट अलग कर दिए और एक तरफ मुसलमानों को इस मूवमेंट से अलग कर दिया।
पूरा पूरा जो यूनिटी 1857 में थी वो तोड़ के रख दिया। 1907 के बाद जब एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स अलग हो गए तो फिर एक्सट्रीमिस्टों को तुरंत दबा दिया गया, सारे बड़े बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। उनमें से bal gangadhar tilak थे, जिन्हें 6 साल की जेल हो गई 1908 में। और उसके बाद there was totally lull in Indian politics. Indian politics में बिल्कुल स्थिरता आ गई, कोई मूवमेंट नहीं चला और अंग्रेज यही तो चाहते थे। ये वैक्यूमनेस 1914 तक चला, जब तक bal gangadhar tilak जेल से छूट के नहीं आए। और दूसरी तरफ 9 जनवरी 1915 महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से वापस नहीं आए। बिल्कुल कुछ नहीं हुआ। मॉडरेट्स को अपनी गलती का धीरे धीरे एहसास हो रहा था। जब bal gangadhar tilak 1914 में जेल से छूट के आए तो उन्होंने देखा कि भी 1908 के बाद 1914 तक कोई मूवमेंट नहीं हुआ। उन्होंने मॉडरेट्स एक्सट्रीमिस्ट को कहा कि unity is the demand of the hour, इस समय की मांग है कि हम एक रहें। हमें अगर किसी तीसरे से लड़ना है तो हमें रेस और रिलीजन दोनों के हिसाब से एक होना होगा। उसी साल annie besant ने भी सोशल एरिना को छोड़कर अब कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया था। दोनों का मत था कि हम सब एक हो जाएं और अंग्रेजों से होम रूल की डिमांड करें। तिलक ने गवर्नमेंट को एक कंसिलिएटरी मैसेज भेजा। तिलक ने कहा कि मैं गवर्नमेंट को अपोज नहीं करूंगा, मगर हम इंडिया में जिस तरह से आयरलैंड में आयरिश होम रूल है वैसे ही इंडिया में होम रूल हो। ऑफ कोर्स इंडिया एक ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट हो। इस तरह से इन्होंने डिमांड रखनी शुरू कर दी। लेकिन कांग्रेस को समझाना थोड़ा मुश्किल था, इसीलिए annie besant और bal gangadhar tilak दोनों ने डिसाइड किया कि वो अपना होम रूल मूवमेंट अलग अलग स्टार्ट करेंगे। जो एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स को एक करने की बात थी तो 1914 में यह संभव नहीं हो पाया। उसका कारण यह था कि फिरोज शाह मेहता ग्रुप और जीके गोखले ग्रुप, ये दो ग्रुप अपोज कर रहा था, इसीलिए ये किसी तरह का यूनिटी नहीं हो पाई। 1915 में फिरोज शाह मेहता का देहांत हो गया था, इसीलिए वो ग्रुप कमजोर पड़ गया। तो फाइनली बॉम्बे में जब सेशन हुआ 1915 में, तो यह फैसला लिया गया कि मॉडरेट्स एक्सट्रीमिस्ट एक हो जाएंगे और उधर मुसलमानों की पार्टी मुस्लिम लीग से भी एक एग्रीमेंट हो जाएगा। मगर ये सब 1916 में होना था, अगले साल लखनऊ सेशन में। तब तक क्या करें? अब यहां पे दो बातें, एक तरफ मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों क्लोज आ रहे हैं, दूसरा एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स क्लोज आ रहे हैं।
अब सवाल आता है कि मुस्लिम लीग कांग्रेस के क्लोज कैसे आई। अब पहले इस हिस्से की बात कर लेते हैं। एक्चुअली जब से मुस्लिम लीग बनी तब से वो लॉयलिस्ट पार्टी थी, मगर 1912 में उसने अपना ऑब्जेक्टिव चेंज किया संविधान का। उन्होंने अपने संविधान में लिखा कि now goal of India shall be Swaraj, यानी कि अब मुस्लिम लीग भी इंडिया के स्वराज के लिए फाइट करने को रेडी थी। और दूसरी तरफ कांग्रेस का तो गोल था ही। और अब मुस्लिम लीग में यंग मिलिटेंट लीडर्स ज्वाइन कर रहे थे, मोहम्मद अली जिन्ना जैसे लोग। ये यूनिटी में विश्वास रखते थे और यूनाइटेड होकर फाइट करने में विश्वास रखते थे। दूसरा कारण है वर्ल्ड वॉर वन की शुरुआत। बेसिकली मुस्लिम लीग शुरू शुरू में बड़ी मीक थी, बड़ी सभ्य तरीके से डिमांड रखती थी अंग्रेजों के सामने, लेकिन धीरे धीरे मुस्लिम लीग अब थ्रेटनिंग एटीट्यूड अपनाने लगी, धमकी देने लगी अंग्रेजों को कि अगर आप हमारी मांगे नहीं पूरी करोगे तो हम कांग्रेस के साथ मिलकर नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे। उनकी मांगे थी जैसे कि अलीगढ़ में एक मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाना, गवर्नमेंट उस मांग को दरकिनार कर रही थी। दूसरी मांग थी कि वो टर्की के खलीफा की मदद करे, क्योंकि टर्की जो था वो यूरोप में इटली से जंग लड़ रहा था। टर्की के राजा को खलीफा माना जाता है और खलीफा जो कैलिफेट होता है, मुस्लिम वर्ल्ड में खलीफा एक रिनाउंड और रिस्पेक्टेड पोजीशन थी। मुस्लिम नेता और मुस्लिम राजा खलीफा को बहुत रिस्पेक्ट से देखते थे। तो जब टर्की की मदद अंग्रेज नहीं कर रहे थे, इसलिए भी अंग्रेजों से मुसलमान नाराज थे। तो काफी हद तक सिचुएशंस फेवरेबल हो गई दोनों के बीच में दूरियों को कम करने के लिए। 1916 आया, एक तरफ मुस्लिम लीग ने अपना सेशन लखनऊ में किया, दूसरी तरफ कांग्रेस ने भी अपना सेशन लखनऊ में किया, तीसरी तरफ मॉडरेट्स ने एक्सट्रीमिस्ट को कांग्रेस के अंदर दोबारा से री एडमिट कर लिया। लखनऊ सेशन में अंबिका मजमूदार, जो कि एक मॉडरेट से प्रेसिडेंट थे, उन्होंने एक्सट्रीमिस्ट को कांग्रेस के अंदर इंडक्ट कर लिया, लेकिन उतना गर्मजोशी से इंडक्ट नहीं किया गया जितना गर्मजोशी से bal gangadhar tilak चाहते थे। खैर, हम इस पे एक बार और आएंगे, लेकिन उससे पहले दोबारा हम 1915 पे चलते हैं। जब 1915 में यह तय हुआ कि 1916 में जाकर एक्सट्रीमिस्ट को री इंडक्ट किया जाएगा कांग्रेस में, तो इस दौरान bal gangadhar tilak ने सोचा कि क्या किया जाए। तो annie besant और बाल गंगाधर दोनों ने मिलकर डिसाइड किया कि क्यों ना home rule league की मूवमेंट शुरू की जाए। होम रूल उस समय डिमांड करना गैर कानूनी था, सेडिशियस एक्टिविटी थी, देशद्रोह माना जाता था। bal gangadhar tilak और annie besant दोनों ने होम रूल मूवमेंट स्टार्ट करने का फैसला लिया।
bal gangadhar tilak ने अप्रैल 1916 में अपना होम रूल मूवमेंट शुरू किया और वहीं annie besant ने सितंबर 1916 में अपना होम रूल मूवमेंट शुरू किया। bal gangadhar tilak को महाराष्ट्र, बेरार, सेंट्रल प्रोविंसेस, कर्नाटका ये एरिया मिला बॉम्बे को छोड़कर, और वहीं annie besant को बाकी भारत के हिस्से में होम रूल मूवमेंट स्टार्ट करना था। दोनों ने अपना एरिया डिवाइड कर लिया। bal gangadhar tilak ने मात्र 6 ऑर्गेनाइजेशन बनाई और अपना होम रूल शुरू कर दिया। bal gangadhar tilak होम रूल के आइडिया को नुक एंड कॉर्नर तक ले गए, बड़े साधारण से शब्दों में कि स्वराज होगा तो कैसा होगा। ये जो रोमांटिक आइडिया गांव-गांव, हर घर घर, हर दिल तक पहुंच गया। bal gangadhar tilak अपने इस आइडिया को न्यूज़पेपर के थ्रू, कॉन्फ्रेंस करके, बच्चों की मीटिंग करके, पैम्फलेट छाप के, अलग अलग भाषाओं जैसे हिंदी, मराठी, गुजराती में छपवाकर लोगों को समझाने लगे। और होम रूल का आइडिया ऐसा पॉपुलर हुआ कि लोग ख्वाब देखने लगे स्वराज का। इसी होम रूल मूवमेंट में तिलक ने साथ में जोड़ दिया कि हम आजाद होंगे तो भाषाई आधार पर राज्यों को डेवलप करेंगे, यानी कि लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट, ये इन्होंने अनाउंस किया। वहीं annie besant का जो होम रूल मूवमेंट था वो बड़ा लूज किस्म का था, कोई भी 3 लोग एक ब्रांच बना सकते थे। annie besant का जो होम रूल मूवमेंट था, शुरू में 34 होम रूल की ब्रांचेस जो स्टैब्लिश हुई, जो फाउंडिंग ब्रांचेस थे, उन्हीं में से 7 लोगों को चुना गया, ये होम रूल मूवमेंट को मैनेज करते थे। लेकिन by and large Annie Besant के बड़े जो क्लोज लोग थे, जिसमें से अरुंदले, वादिया एंड सीपी रामास्वामी अय्यर, ये 3 लोग ही होम रूल मूवमेंट को चलाते थे। annie besant के होम रूल को बाकी लोगों ने भी ज्वाइन किया, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू ने ज्वाइन किया और भी कई मॉडरेट्स कांग्रेसमैन ने ज्वाइन किया। कांग्रेस के मॉडरेट कांग्रेसमैन भी परेशान थे। क्यों? क्योंकि 1908 के बाद कोई एक्टिविटी नहीं हुई थी कांग्रेस के अंदर, देश के अंदर, इसीलिए वो होम रूल मूवमेंट में पार्टिसिपेट करके अपना गुस्सा जाहिर करना चाहते थे। दूसरा, गवर्नमेंट ने भी कोई एक्शन खास नहीं लिया था, इसलिए गवर्नमेंट को भी वो यूनिटी दिखाना चाहते थे, इसीलिए कांग्रेसमैन के साथ साथ बाकी लोग भी होम रूल मूवमेंट में जुड़े। अब होम रूल मूवमेंट बड़े तेजी से फैल रहा था। ये होम रूल का आइडिया लोगों को बड़ा अच्छा लगने लगा। होम रूल मूवमेंट बहुत अच्छे से चल रहा था। 1916 की बात है, लखनऊ में सेशन होना था। bal gangadhar tilak ने कहा सभी होम रूल लीगर्स को, यानी कि वो जो लोग जो होम रूल में पार्टिसिपेट कर रहे थे, कि आप कांग्रेस के सेशन में एज ए कांग्रेसमैन नहीं रजिस्टर करो, बल्कि as a home rule leaguer के रूप में रजिस्टर करो। उनका मकसद था कि पूरे लखनऊ सेशन को भर देना होम रूल लीगर से।
खैर, उन्होंने home rule league special train organise किए, बड़ा हजूम लगा 1916 में लखनऊ के अंदर। एक तरफ मुस्लिम लीग अपना सेशन कंडक्ट कर रही है, दूसरी तरफ कांग्रेस अपना सेशन कंडक्ट कर रही है। दोनों में लखनऊ पैक्ट साइन हुआ। इस यूनिटी को देखकर गवर्नमेंट घबरा गई। गवर्नमेंट इतनी घबराई कि उसे 1857 जैसा रिवोल्ट याद आने लगा, ये डर सताने लगा। 20 अगस्त 1917 की बात है। Montagu secretary of state London की पार्लियामेंट के अंदर एक बयान देते हैं। देखिए, डर से बयान दिया जाता है। क्या बयान दिया जाता है, अगर मैं इसे पढ़ दूं तो आप समझेंगे। बयान देते हैं मंटेगू 20 अगस्त 1917 को कि policy of his majesty government is that of increasing association of Indians in every branch of administration and the gradual development of self governing institution with a view to progressive realization of responsible government in India as an integral part of British Empire. Meaning thereby कि मंटेगू कहते हैं कि हमारा मकसद है धीरे धीरे इंडियंस को गवर्नमेंट में शामिल किया जाए और फाइनली इंडिया को एक डोमिनियन स्टेटस दे दिया जाए, यानी कि इंडिया को आजाद कर दिया जाए। यह था यूनिटी का नतीजा। अब होम रूल की डिमांड गैरकानूनी नहीं रही क्योंकि मंटेगू डिक्लेरेशन आ गया। annie besant अब थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई, क्या गवर्नमेंट की ये प्रपोजल को एक्सेप्ट किया जाए कि ना किया जाए। जो मॉडरेट्स जिन्होंने home rule league को ज्वाइन किया था अब वो खुश हो गए, कहते वाह, कांग्रेस home rule league का जो पर्पस था सॉल्व हो गया, क्योंकि गवर्नमेंट अब होम रूल प्रोवाइड करने वाली है। इसलिए धीरे धीरे जो मॉडरेट कांग्रेस थे वो पीछे होने शुरू हो गए। bal gangadhar tilak बहुत श्योर थे होम रूल मूवमेंट के बारे में, बट क्रिटिकल समय में वो देश से बाहर चले गए। एक्चुअली उन्होंने एक डेफेमेशन केस यानी कि मानहानि का केस कर रखा था वी चिरोल के खिलाफ। वी चिरोल ने bal gangadhar tilak को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट कह दिया था, इसलिए वो केस लड़ने लंदन गए थे। annie besant कंफ्यूज कि क्या करें। bal gangadhar tilak श्योर थे अपने होम रूल मूवमेंट के बारे में, लेकिन वो क्रिटिकल टाइम में एब्सेंट थे। Automatically home rule league movement खत्म हो गया। मगर खत्म तो हुआ, लेकिन इसने क्या क्या कंट्रीब्यूट किया, अगर आप उस कंट्रीब्यूशन को देखोगे तो home rule league ने एक डायरेक्शन दी नेशनल मूवमेंट को कि अब हमें किधर जाना है, क्योंकि इन्होंने होम रूल की जो डिमांड की थी उसी के तरफ अब लोग अट्रैक्ट हो रहे थे, प्रेरित हो रहे थे। दूसरी तरफ होम रूल मूवमेंट के दौरान अब जो इलिटरेट लोग थे, अनपढ़ लोग थे, वो भी पार्टिसिपेट कर रहे थे। पहले एलीट लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे मूवमेंट्स में, अब जो लोअर तबका था वो भी पार्टिसिपेट कर रहा था। ये मूवमेंट शहरों से निकलकर अब गांव तक पहुंच गया, जिसने एक नया कैडर क्रिएट किया आने वाले वक्त में महात्मा गांधी की लीडरशिप में जो भी मूवमेंट होने वाले हैं उनके लिए। तो इस तरह से होम रूल मूवमेंट एक बहुत बड़ा माइलस्टोन था इंडियन नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल में।
Friends, ये होम रूल मूवमेंट कैसा लगा आपको? आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं। अगर आप इसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं तो भी लिखें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमें प्लीज़ सपोर्ट करें। Thank you.
PanaceaTutor लाया है एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म जहां पर अलग अलग कोर्सेज जैसे कि IAS, PCS, UGC NET, SSC और बैंकिंग एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस की सुविधा उपलब्ध है। Comprehensive coverage of all the subjects through quality video lectures,
है एप्टीट्यूड का topic, that is blood relation, uncle's only daughter.
He took the throne, तो जो थ्रोन पे एम्परर बैठते थे वो अपने साथ ले गए। Kohinoor diamond, the world famous Kohinoor diamond, वो भी मुगल ट्रेजरी से ले गए।
फिर आया इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म, यानी कि चाहे हमारे आपसे झगड़ा भी है तो भी हम आपसे व्यापार कर रहे हैं। जैसे चाइना है, हमारा झगड़ा होते हुए भी हम उससे व्यापार कर रहे हैं।
PDF notes और उनसे जुड़े हुए रेलेवेंट MCQs, साथ ही साथ comprehensive mock tests. So join PanaceaTutor for your successful and bright future.